हेलो एंड welcome, मेरा प्यार भरा सलाम आप सभी को। आज हम आपके लिए बहुत ही शाही रेसिपी लाए हैं जो कि लखनवी स्टाइल में है, जिसका नाम है shahi paneer. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की प्याज ले ली हैं, इनको रफली चॉप कर लिया है, इनको हमने पहले ही धुल लिया था। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया है 500 ग्राम्स पनीर, आधा किलो है जो कि, इसे हमने क्यूब शेप में कट कर लिया है कुछ इस तरीके से। इसके बाद हमने यहाँ पे कुछ स्पाइसेस लिए हैं, जिसमें एक फूल जावित्री का है, एक हमने बड़ी इलायची ली है, दो हमने लौंग ली हैं, वन टीस्पून हमने सफ़ेद ज़ीरा लिया है, एक स्टार लिया है, वन इंच की हमने दालचीनी स्टिक ली है, दो छोटी इलायची हैं, एक तेज़पत्ता है और चौथाई जायफल है। इसके बाद हमने kasoori methi भी ली है, ये हम एंड में यूज़ करेंगे। फिर हमने यहाँ पे कैश्यू सोक करके रखे हैं, हमने 10 से 12 काजू लिए थे, इन्हें हमने भिगो दिया है। इसके बाद हमने वन एंड हाफ टी स्पून लहसुन एंड अदरक लिया, ये अदरक का पेस्ट है एंड ये लहसुन का पेस्ट है, ये वन एंड हाफ टी स्पून है। और हमने यहाँ पे 50 ग्राम्स दही लिया है, जिसका प्रोसेस हम आगे बताएंगे आपको। फिर हमने यहाँ पे लिए हैं टमाटर, ये टमाटर हमने लिए हैं अप्रॉक्स फोर मीडियम साइज टमाटर हैं, इनको हमने रफली चॉप कर लिया है, जिसकी हम प्यूरी बनाएंगे। और हमने यहाँ पे लिए हैं तीन हरे मिर्च, जो कि हम प्यूरी में ऐड ऑन करेंगे। तो ये सारी चीज़ें रेडी करने के बाद हमने एक कढ़ाई ली है, आप चाहें तो कोई भी पैन भी ले सकते हैं। इसमें हम ऑयल ऐड ऑन करेंगे और ऑयल को हम अच्छे से हीट कर लेंगे। जब तक कि हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक कि हम अपना दही रेडी कर लेंगे। दही में पहले हमने मिलाया है वन टेबल स्पून नमक, उसके बाद हमने ऐड ऑन करा है वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड ऑन करा है एंड then one tablespoon धनिया पाउडर ऐड ऑन करा है। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया है हाफ टी स्पून गरम मसाला। ये सारे मसाले दही में ऐड ऑन करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे एंड इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे जो हमारे मसाले जो हमने दही में ऐड ऑन करेंगे वो अच्छे से फूल जाएंगे। कुछ ऐसा पेस्ट रेडी हुआ है, इसको अभी हम साइड में रख देंगे। इसके बाद हमारा ऑयल अच्छे से हीट हो चुका है। अब हमारे जो गरम मसाले हमने पहले आपको शो करे थे उसको हम लो फ्लेम पे करके ऐड ऑन करेंगे। गरम मसाले डालने के बाद हम ऐड ऑन करेंगे प्याज जो हमने रफली चॉप करी थी। इसके बाद हम ऐड ऑन करेंगे टमेटोस जो हमने फोर मीडियम साइज टमाटर लिए थे, उनको भी हमने रफली चॉप करा था। ये सारी चीज़ें हम अच्छे से फ्राई करेंगे एंड इन्हें हमें तब तक के फ्राई करना है जब तक कि हमारी प्याज और टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। जैसे ही हमारी प्याज और टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो हम इन्हें सेपरेट प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक कि हमारी प्याज एंड टमाटर सॉफ्ट होगी तब तक के हम अपने काजू पीस लेंगे। ये हमने पहले से सोक करके रखे थे, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड ऑन करा है हमने और इसकी हम एक प्यूरी बना लेंगे कुछ इस तरीके से। अब टमाटर एंड प्याज भी सॉफ्ट हो चुकी है तो अब हम इसे सेपरेट प्लेट में निकाल लेंगे।
एंड ये जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसकी एक प्यूरी बना लेंगे। अब ये ऑलमोस्ट नॉर्मल टेम्परेचर पे आ चुका है तो हमने इसको ट्रांसफ़र करा है मिक्सी जार में एंड इसको हमने पीस लिया है कुछ इस तरीके से। फिर हमने एक दूसरा बोल लिया है, उसके ऊपर छन्ना रखा है एंड इसके थ्रू हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे। आप कोई भी स्ट्रेनर ले सकते हैं एंड उसके थ्रू आप इसे छान लीजिए ताकि जो लिक्विडी पार्ट है वो सेपरेट हो जाए। तो हमारी प्यूरी ट्रांसफ़र हो चुकी है दूसरे बोल में इस स्ट्रेनर के थ्रू और जो स्ट्रेनर में रह गया है इसको हम डस्टबिन में फेंक देंगे, बाकी जो बोल में प्यूरी है ये हम यूज़ करेंगे। अब जो हमने तेल यूज़ करा था प्याज और टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए, उसमें हम ऐड ऑन करेंगे लहसुन का पेस्ट और फिर अदरक का पेस्ट। अदरक और लहसुन दोनों ही हमने one and half table spoon लिया है। ये हम ऐड ऑन कर देंगे। हमने इसको सिम पे ऐड ऑन करा है क्योंकि हाई फ्लेम पे अगर हम ऐड ऑन करेंगे तो इसमें ज़्यादा बबल्स फॉर्म होंगे, इसलिए हम सिम पे अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड ऑन करेंगे। अब इस स्टेज पे जब इसमें बबल्स फॉर्म होने लगेंगे तब हम ऐड ऑन करेंगे दही, जिसमें हमने अपने सारे मसाले, हल्दी, मिर्ची और धनिया ऐड ऑन करा था। इसे भी हम मिक्स करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे ऑयल में एंड हमें तब तक के फ्राई करना है जब तक इसमें बबल्स ना फॉर्म होने लगें। अब इस स्टेज पे जब बबल्स फॉर्म होने लगेंगे तो हम ऐड ऑन करेंगे प्यूरी, जो हमने टमाटर, प्याज एंड बाकी गरम मसाले की बनाई थी। ये हम ऐड ऑन करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड फिर से इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अब हम ऐड ऑन करेंगे इसमें काजू का पेस्ट, जो हमने कैशू पहले से सोक करे थे उसको पीस लिया था, अब वो पेस्ट हम ऐड ऑन करेंगे। इसे हम मिक्स करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कुछ देर भूनने के बाद इसका कलर कुछ ऐसा हो जाएगा एंड आप देख पा रहे हैं इसमें बबल्स फॉर्म हो रहे हैं। अब इस स्टेज पे हम ऐड ऑन करेंगे अपने पनीर। आप चाहें तो थोड़ा सा फ्राई करके भी पनीर ऐड ऑन कर सकते हैं, बट हमने डायरेक्टली ऐड ऑन करे हैं क्योंकि ऐसे ये मसाला अच्छे से सोख लेंगे सारा। इन्हें डालने के बाद बहुत ही आराम से हम इन्हें मिक्स करेंगे ताकि हमारा पनीर टूटे ना। बस दो से तीन मिनट पकाने के बाद हम इसमें ऐड ऑन करेंगे kasoori methi. Kasoori methi डालने का ये तरीका है कि दोनों पाम के बीच में इसे रख के रब करें एंड फिर आप इसे डालें। बाकी जो ये बचा हुआ आइटम है उसको आप फेंक दीजिए। तो ये हमारा लखनवी स्टाइल में शाही पनीर बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। अब इसे हम सर्विंग बोल में निकाल लेंगे ताकि हम इसे सर्व करके स्टार्ट कर सकें। हमने शाही पनीर सर्विंग बोल में निकाल लिया है एंड ये कुछ ऐसा लग रहा है माशाल्लाह से। अब इसे लास्टली हम गार्निश करेंगे cream से एंड ये बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करना ना भूलें। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching till the end. हमारे लेटेस्ट वीडियोस एंड व्लॉग्स को भी आप चेक कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।